दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बुंदेलखंड चिकित्सा महाविद्यालय सागर के अंतर्गत सन 2023-24 के लिए विभिन्न पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों हेतु एडमिशन फॉर्म किस प्रकार से घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप BMC Sagar MP admission form किस प्रकार भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले एमपी ऑनलाइन की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं बुंदेलखंड चिकित्सा महाविद्यालय सागर। तो यहाँ पर पैरामेडिकल के विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु आवेदन करने के लिए यहाँ क्लिक करें। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। आपके सामने नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पर आपको ये डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपका जो फॉर्म भरने की स्टार्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म की पंद्रह चार दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है। आप इसे चौबीस चार दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो फॉर्म भरने से पहले मैं आपको कुछ इसकी डिटेल से दिखा देता हूँ। यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पीडीएफ है, इसको आपको डाउनलोड करना है। और सबसे पहले दोस्तों कितनी वैकेंसीज है, क्वालिफिकेशन क्या है, एज क्या है, सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। यहाँ पर आवेदन की प्रारंभ तिथि पंद्रह चार तेईस, अंतिम तिथि चौबीस चार दो हज़ार तेईस और त्रुटि सुधार तेईस और से पच्चीस चार दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा। यहाँ पर काउंसलिंग प्रारंभ तिथि दो या तीन मई दो हज़ार तेईस को। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो सारणी है, क्रमांक आपकी जो वैकेंसीज है कितनी रहेगी, यहाँ पर आपका सीरियल नंबर, यहाँ पर डिपार्टमेंट कौन से डिपार्टमेंट में है, कितनी वैकेंसी, यहाँ पर कोर्स का नाम और यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ सीट्स, यहाँ पर फॉर सर्विस कैंडिडेट दस परसेंट, यहाँ पर U R S T S C O B C और यहाँ पर ओपन की सीटें हैं। तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं टोटल एक सौ अस्सी सीट्स। यहाँ पर दोस्तों शैक्षणिक योग्यता, छात्र को बारहवीं कक्षा टेन प्लस टू पद्धति से हायर सेकेंडरी भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान विषय के साथ किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उत्तीर्ण अनिवार्य हैं। उक्त सभी कोर्स हेतु अनारक्षित वर्ग के उम्मीदवार को न्यूनतम चालीस प्रतिशत एवं आरक्षित वर्ग उम्मीदवारों के लिए तैंतीस प्रतिशत अंक अनिवार्य होगा लाना। यहाँ पर आवेदक की आयु, प्रवेश हेतु आवेदक की आयु विज्ञापन की तिथि बारह चार दो हज़ार तेईस को सत्रह वर्ष से कम और पैंतालीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। यहाँ पर प्रवीणीय सूची, यहाँ पर जो आपकी आवेदनों की समीक्षा उपरांत न्यूनतम अर्हता परीक्षा अर्थात भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान में लागू हो तो यहाँ पर मेरिट मेरिट सूची जारी होगी। उसके आधार पर शिक्षण शुल्क का विवरण, तो यहाँ पर सारणी दो वर्षीय डिप्लोमा, तो यहाँ पर आपको इसके लिए यहाँ पर बावन हज़ार रुपये सैंतालीस हज़ार नौ सौ दस शैक्षणिक शुल्क प्लस रुपये पाँच हज़ार सुरक्षा निधि द्वितीय वर्ष के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो प्रशिक्षण शुल्क है वो। तो दोस्तों फॉर्म भरने से पहले ये सारा नोटिफिकेशन आपको चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पर सेवाएँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर यहाँ क्लिक करें, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डोमिसाइल ऑफ एमपी, अगर आप एमपी के हैं तो यस करेंगे, अगर अदर एमपी है तो नो करेंगे। यहाँ पर अप्लाई अस, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई अस तो आप ओपन कैटेगरी से भरना चाहते हैं या इन सर्विस, तो यहाँ पर जैसे ओपन से करेंगे तो ओपन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा are you from Sagar district, अगर आप सागर डिस्ट्रिक्ट से है तो यस करेंगे, नहीं तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स, तो यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेंट फुल नेम आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर फादर्स नेम आएगा इस बॉक्स में, यहाँ पर मदर्स नेम, यहाँ पर कैटेगरी आपकी E W S, O B, S C, S T, U R category जो भी हो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर नेशनलिटी में इंडियन आएगा और यहाँ से जेंडर मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करना है, जो भी आपका ईयर हो वो इसमें से। उसके बाद में यहाँ पर मंथ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से डेट, इस तरीके से यहाँ पर आर you physical handicap में आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो पर टिक करना है। यहाँ पर हैंडीकेप का टाइप दे देना है अगर हैंडीकेप में हो तो। यहाँ पर आप मैरिड कैंडिडेट, आप विधवा है, सिंगल, मैरिड, डिवोर्स, तो जो भी हो वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर अगर मैरिड है तो डेट ऑफ मैरिज, यहाँ पर नंबर ऑफ चिल्ड्रन, यहाँ पर last children born birth date और यहाँ पर ये डिटेल्स दे देंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको क्लास टेंथ की डिटेल्स डालना है। तो यहाँ पर पासिंग ईयर आपका टेंथ का मान लीजिए दो हज़ार पंद्रह में किया टेंथ, तो यहाँ पर अपनी बोर्ड का नाम डाल देंगे और यहाँ पर अपनी स्कूल का इंस्टीट्यूट नेम डालेंगे। यहाँ पर आपको ऑब्टेन परसेंटेज, तो आपको कितने परसेंटेज बने हैं टेंथ में वो डालेंगे, जैसे मान लीजिए सेवेंटी सेवन, इस तरीके से आपको यहाँ पर आपका ट्वेल्थ क्लास में पीसीबी सब्जेक्ट होना ज़रूरी है, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पासिंग ईयर ट्वेल्थ का डालेंगे, यहाँ पर आपका बोर्ड का नेम और यहाँ पर अपनी स्कूल का नाम, यहाँ पर कितने परसेंटेज बने हैं वो डालेंगे। और यहाँ पर आपको बायोलॉजी सब्जेक्ट, तो यहाँ पर आपको दोस्तों बायोलॉजी सब्जेक्ट में अभ्यर्थी ट्वेल्थ जीव विज्ञान विषय का पूर्णांक में से प्राप्तांक अंकों का प्रतिशत डालें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ट्वेल्थ क्लास का बायोलॉजी पासिंग ईयर, यहाँ पर बोर्ड का नेम और यहाँ पर कॉलेज का name और इंस्टीट्यूट कॉलेज का name और यहाँ पर परसेंटेज, जैसे आपको बायोलॉजी सब्जेक्ट में कितने आए हैं तो उसका परसेंटेज आपको जितने प्राप्त अंक आए सिर्फ बायोलॉजी का वो यहाँ पर लिखना है इस तरीके से। उसके बाद में यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस, यहाँ पर अपना फुल एड्रेस डालेंगे। यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ पर अपनी सिटी का नाम डालेंगे। यहाँ पर पिन कोड डालेंगे अपने एरिए का। यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी, यहाँ पर वैलिड मोबाइल नंबर और यहाँ पर परमानेंट एड्रेस और लोकल एड्रेस दोनों सेम है तो इस डब्बे पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर बैंक की डिटेल्स, यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर आएगा, यहाँ पर बैंक का नाम, यहाँ पर अकाउंट होल्डर name, यहाँ पर आईएफएससी कोड और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और इस डब्बे पर टिक करके नेक्स्ट करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों OTP has been send to applicant registered mobile number, आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा तो यहाँ पर ओके करके फिर यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल पर ओटीपी भेजा जाएगा तो यहाँ पर आपको अपना फ़ोटोग्राफ अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर ओटीपी डाल के सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर दोनों एक साथ में अपलोड करना है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से अपलोड करना है। तो यहाँ पर click here for sign format, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऊपर की साइड में फ़ोटो रहेगा और नीचे की साइड में आपको साइन करके एक वाइट पेपर पर दोनों एक साथ यहाँ पर अपलोड करना है। अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे। इस तरीके से अपना फ़ोटो को अपलोड करेंगे। यहाँ पर इस एरो से नीचे खींचेंगे और क्रॉप बटन पर क्लिक करेंगे। मैं ये एग्जांपल बता रहा हूँ आपको, आपको अपना सही तरीके से फ़ोटोग्राफ इस तरीके से फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपके मोबाइल पर जो ओटीपी आया है ओटीपी डाल के सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अगली स्टेप आती है आपको अपने सारे जो डॉक्यूमेंट्स है उसको अपलोड करना। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको high school examination certificate only JPG format up to 200 KB के अंदर में इसका साइज़ होना चाहिए। यहाँ पर twelfth PCB class examination certificate only JPG format 200 KB के अंदर में और यहाँ पर एमपी डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर आप एमपी के हैं तो 200 केबी के अंदर में ये अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपको चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे और अपलोड बटन पर क्लिक करना है। इस तरीके से आपको चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपलोड बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके जो डॉक्यूमेंट है इस तरीके से अपलोड हो जाएंगे। अपलोड होने के बाद में यहाँ पर आप चाहो तो डाउनलोड करके देख सकते हैं। उसके बाद में आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन नंबर है यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। तो इसको आपको सबसे पहले लिखना ना भूलिएगा, इसको लिख लेना है। उसके बाद में ही आपको पेमेंट बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों जनरल कैटेगरी से फॉर्म फिल किया है तो यहाँ पर फीस लग रही है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं।
आठ सौ रुपये फ़ीस दिखा रहा है, तो आपको अपने फॉर्म की पेमेंट कर देना है। तो यहाँ पर नीचे की साइड में जाना है, आपको यहाँ से प्रिंट निकाल के इसे रख सकते हैं फ़िलहाल के लिए, सेव करके फिर प्रोसीड टू पेमेंट बटन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। यहाँ से दोस्तों net banking, debit card, IMPS, UPI wallet किसी से भी आप अपने फॉर्म की पेमेंट करेंगे। तो जैसे ही आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगी, तो दोस्तों आपको अपने फॉर्म की दोबारा से पेमेंट करना है या अपने फॉर्म का प्रिंट आउट निकालना है तो यहाँ पर आपको फिर से ये होम पेज पे जाना है। इसके यहाँ पर पे अनपेड डुप्लीकेट रिसीट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लिक करके आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ से आप अपने फॉर्म की दोबारा से पेमेंट भी कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप BMC Sagar MP Bundelkhand medical college 2023 के लिए ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।